नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
केरल के एर्नाकुलम जिले में अलुवा में पाँच साल की बच्ची से रेप और हत्या के दोषी को पॉक्सो कोर्ट ने मंगलवार को मौत की सजा सुनाई। कोर्ट ने चिल्ड्रंस डे पर अपना फैसला सुनाया। खास बात यह है कि साल 2012 में आज के दिन ही पॉक्सो एक्ट भी लागू हुआ था। एर्नाकुलम में अशफाक आलम नाम के युवक ने 28 जुलाई को बच्ची से रेप करने के बाद गला घोंटकर उसकी हत्या कर दी थी। फिर शव को बोरे में बांधकर कूड़े में फेंक दिया था। घटना के सोवें दिन 4 नवंबर को कोर्ट ने अशफाक को दोषी ठहराया था। जज के सोमन ने कोर्ट ने दोषी को आईपीसी और पोस्को एक्ट के तहत पाँच बार आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। कोर्ट ने कहा कि दोषी अपनी पूरी जिंदगी जेल में ही रहेगा। उस पर छह लाख रुपए का जुर्माना भी लगा है। जज जब फैसला सुना रहे थे तो वो बच्ची के माता-पिता कोर्ट में ही थे। केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने कहा कि बच्ची सबसे जघन्य अपराध का शिकार हुई थी। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम ने अपराधी को सबसे बड़ी सजा दिलाने की भरपूर कोशिश की। बच्चों के खिलाफ हिंसा करने वालों के लिए यह एक कड़ी चेतावनी है। बच्चे के माँ-बाप का जो नुकसान हुआ उसकी भरपाई तो कोई नहीं कर सकता, लेकिन हम उन्हें हर संभव मदद देने की कोशिश करेंगे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।